MIUI 12 में काफ़ी सारे ऐसे Missing Features हैं जो आपको बाकी स्मार्टफोन्स में या फिर MIUI 11 में देखने को मिलते हैं या फिर ग्लोबल रोम में देखने को मिलते हैं, लेकिन आपके स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलता है। जैसे कि आपका Daily Data Usage चेक नहीं कर सकते, Clear Cache नहीं कर सकते हो, Clear Speaker का फीचर देखने को नहीं मिलता। इस तरह के कुछ मिसिंग फीचर आपको दिखाने वाला हूँ, किस तरह से आप उसको ऑन कर सकते हैं बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें। वैसे एक एप्लीकेशन तो इंस्टॉल करनी पड़ेगी, वैसे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करके उस फीचर का यूज़ नहीं करने वाला है। तो देखते हैं कैसे करना है।
तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी पड़ेगी जिसका नाम है एक्टिविटी लॉन्चर। इसका हम यूज़ MIUI 9 10 में भी काफ़ी बार यूज़ कर चुके हैं कुछ हिडन फीचर्स को यूज़ करने के लिए। तो ये प्ले स्टोर पर सिर्फ 200 के बी की एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी, तो इसको आप इंस्टॉल कर लेना। और काफ़ी सारे मतलब इस एप्लीकेशन में सेटिंग्स के जो है वो अंदर कुछ सेटिंग्स होती है, उसको एक्सेस करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या, हम Clear Speaker देखते हैं। तो यहाँ पर सर्च करना आप स्पीकर, तो क्लियर नहीं स्पीकर सर्च करना। जैसे आप स्पीकर सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग का यहाँ पर दिखेगा और सेटिंग के अंदर एक आपको शॉर्टकट देखने को मिलेगा ये। तो यहाँ पर इसको आप इसका शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हो और जैसे आप शॉर्टकट क्रिएट कर लेंगे फिर आप इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। जैसे कि अभी क्रिएट नहीं हो पा रहा है क्योंकि हमारी इस एप्लीकेशन को शॉर्टकट क्रिएट करने की परमिशन नहीं दी हुई है। तो हम सेटिंग में जाकर अदर परमिशन में जाकर यहाँ पर होम स्क्रीन शॉर्टकट्स को यहाँ पर ऑलवेज अलाउ कर देंगे। अब इसके बाद ये हमारी एप्लीकेशन होम स्क्रीन पर शॉर्टकट क्रिएट कर सकती है। जैसे कि मैं यहाँ पर शॉर्टकट क्रिएट कर देता हूँ। अब जैसे ही हमारा शॉर्टकट यहाँ पर क्रिएट हो चुका है सेटिंग्स के नाम पर, तो यहाँ पर हम इसका यूज़ कर सकते हैं स्पीकर क्लियर करने के लिए। और जो हमने activity installer activity launcher install करा है उसको भी अनइंस्टॉल कर सकते हैं। और चाहे तो यहीं से जैसे हमने सर्च करा था स्पीकर, यहीं से भी इस फीचर को हम यूज़ कर सकते हैं, लॉन्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर ऐप लॉक खोलते हैं, यहाँ पर दिख रहा है Clear Speaker. तो जैसे आप इसको ऑन करें, जैसे आप चेक कर सकते हो Redmi Note 7 है, इसमें हमें बाय डिफॉल्ट फीचर देखने को नहीं मिलता है। हम इसका यूज़ करके Clear Speaker का यूज़ कर सकते हैं। आपके स्पीकर में डस्ट पानी चले जा, चला जाता है तो ये अलग अलग फ्रिक्वेंसी पर साउंड क्रिएट करता है, जिसकी वजह से आपके यहाँ पर स्पीकर थोड़ा क्लियर हो जाता है। अब देखते हैं Clear Cache करने के लिए क्या करना होगा। इसके लिए भी आपको यहाँ पर एक्टिविटी लॉन्चर में ही जाना होगा और यहाँ पर लिखना होगा स्टोरेज। तो स्टोरेज जब सर्च करेंगे काफ़ी सारे यहाँ पर सेटिंग्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको सेटिंग्स के अंदर जो शॉर्टकट्स देखने को मिलेंगे उन पर ध्यान देना होगा। यहाँ पर दिखेगा स्टोरेज, ध्यान से देखना सिर्फ स्टोरेज लिखा हुआ है। यहाँ पर स्टोरेज सेटिंग, स्टोरेज मैनेजर, काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, लेकिन हमें सिर्फ स्टोरेज पर यहाँ पर करना होगा। इसका आप शॉर्टकट भी क्रिएट कर सकते हो। जैसे आप चेक करेंगे तो हमारा पुराना स्टोरेज वाला आ चुका है। अभी आपको पता है MIUI 12 में काफ़ी बढ़िया सा हमें स्टोरेज वाला यूआई देखने को मिलता है, लेकिन हमारा Clear Cache यहाँ पर मिसिंग देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर हम इसका यूज़ कर सकते हैं। अब चेक कर सकते हैं 1.91 GB का हमारा यहाँ पर कैश है। तो यहाँ पर मैं क्लियर करता हूँ और जैसे पता है जैसे हमारा क्लियर होता है थोड़ा टाइम लेता है, फिर कैलकुलेट करता हूँ और हमारा क्लियर हो जाता है। तो हमारा ये कैश जो है वो क्लियर हो चुका है। तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, इसका शॉर्टकट भी आप क्रिएट कर सकते हो। अब चेक करते हैं भाई data Usage कैसे ऑन करना है। जैसे कि आपको दिख रहा है मेरे स्टेट Control Centre में ये राइट साइड में यहाँ पर Daily Data Usage दिखा रहा है। ये मैंने या ग्लोबल रोम इंस्टॉल कर रखे है, क्योंकि ये फीचर मुझे इसमें देखने को मिल रहा है। लेकिन ये आपको अपने MIUI 12 में कैसे यूज़ करना है, देखो यार इसको यूज़ करने के लिए आप Control Centre एक एप्लीकेशन होती है, वो अलग से ओवर लेयर हो जाती है Control Centre की, तो वो मैं उसको रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा, और जितनी कम थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ करेंगे उतना ही अच्छा होगा, और बैटरी भी कंज्यूम करेगा, उसको लॉक करके भी रखना पड़ेगा, तो बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। लेकिन आपको प्ले स्टोर में आप एक चीज़ कर सकते हो, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पर Daily Data Usage के यहाँ पर काफ़ी सारी एप्लीकेशंस देखने को मिल जाएगी, जिस एप्लीकेशन में अपना Daily Data Usage चेक कर सकते हो, और यहाँ पर इसका शॉर्टकट जो है वो आपके स्टेटस बार में क्रिएट हो जाता है। जो भी आपका नोटिफिकेशन पैनल है यहाँ पर वो आपको Daily Data Usage दिखाएगा, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये भी मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, इससे भी बढ़िया मैं आपको तरीका बताता हूँ। यहाँ पर आपको सिक्योरिटी एप्लीकेशन को खोलना होगा। यहाँ पर आपको टॉप राइट में देखने को मिलेगा यहाँ पर सेटिंग्स का आइकन, तो सेटिंग को खोलना होगा। यहाँ पर दिखेगा मैनेज शॉर्टकट्स, यहाँ पर दिखेगा डेली सॉरी data Usage, तो data Usage को आपको ऑन करना होगा और इसका शॉर्टकट जो है वो आपके होम स्क्रीन पर क्रिएट हो जाएगा। अब सिंपली क्या करना होगा, data Usage जैसा आपको दिख रहा है, जब भी आपको चेक करना हो क्लिक कर कर आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर आपका Daily Data Usage दिखाएगा और ऊपर आपका मंथली data Usage दिखाएगा। तो Daily Data Usage नीचे का आप चेक कर सकते हो, काफ़ी ईजी है। बस आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल खोलने की बजाय आपको सिर्फ क्लिक ही तो करना है, तो सिंपल उतना ही है। तो मेरे ख्याल से काफ़ी बढ़िया फीचर रहेगा आपके हिसाब से, और सबसे बढ़िया सॉल्यूशन इसका यही है फिलहाल। लेकिन फ्यूचर में अपडेट आएगा जिसमें आप Control Centre में भी Daily Data Usage चेक कर पाओगे, लेकिन फिलहाल आप यहाँ से चेक कर सकते हो और यह काफ़ी सही है। इसके अलावा भी आपको एक और तरीका बताता हूँ, जैसे कि आप डिस्प्ले में जाकर Control Centre जो है आपका न्यू वाला उसको ऑफ कर सकते हैं, पुराना MIUI वाला, MIUI 11 वाला Control Centre या फिर स्टेटस बार यूज़ कर सकते हैं। उसमें भी आपको सिंपल जैसा पहले दिखता था Daily Data Usage वैसे भी देख सकते हो। लेकिन यार शॉर्टकट वाला बढ़िया लगा है, data Usage वाला, इसका भी आप यूज़ कर सकते हो।
इसके अलावा अगर आपको कोई और मिसिंग फीचर लगता है और आप चाहते हैं कि उसकी मैं वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट करके बता देना, या फिर उसका अल्ट्रा आपको उसका सॉल्यूशन भी पता है तो भी नीचे कमेंट करके बता देना। मैंने ये वीडियोस बना रखे, आप ये वीडियोस भी देख सकते हो और वीडियो लाइक कर देना।